अगर मैं ये काम करूंगा तो मेरे इज्जत का क्या होगा? इज्जतदार लोग कौन है, इज्जत किसको मिलता है, इज्जत कौन सा काम करने से बढ़ता है, कौन सा काम करने से कम होता है, इन सारे बात के ऊपर आज के वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। Hi friends, myself Sanjeev Kumar, स्वागत है आप सबको save Life चैनल में। चलिए आज की सेक्शन की हम शुरुआत करते हैं।
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
एक व्यक्ति ग्रेजुएशन कंप्लीट करके बहुत सारे कंपनियों में ट्राई करके जॉब ना मिलते हुए घर पे फ्री बैठा हुआ था। उन्हें हम अप्रोच कर रहे थे डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस की प्रेजेंटेशन देने के लिए। उन्होंने डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस की प्रेजेंटेशन समझने की कोशिश किया और समझ के लेने की टाइम भी दिया। हमने प्रेजेंटेशन दिया। प्रेजेंटेशन देने के बाद में उन्होंने एक ही डायलॉग हमारे सामने मारा था, ये काम अगर मैं करूंगा तो मेरा इज्जत का क्या होने वाला है। दोस्तों ये सोचने वाली सवाल है। आप भी बहुत सारे लोगों से डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस के बारे में जब डिस्कस करते रहेंगे तो बहुत सारे लोग ऐसे डायलॉग आपके सामने मारते रहेंगे, डायरेक्ट सेलिंग करने से मेरा इज्जत कम होने वाला है, मैं ये काम नहीं कर सकता हूं, मेरा इज्जत का फलूदा मैं बनाना नहीं चाहता हूं। ऐसे सवाल अगर आपके सामने भी आते हैं तो ये कॉमन सवाल का जवाब हमें कैसे देना है और ये जवाब किस प्रकार से लोगों को देना पड़ेगा तब जाके लोग सुधर सकते हैं। दोस्तों ऐसे लोग हमेशा हमें मिलेंगे तो बहुत सारे जवाब देने के बावजूद भी ना सुधरने वाले लोगों का भी इस दुनिया में कमी नहीं है। लेकिन एक चीज उन सब इज्जतदार लोगों के लिए मैं कहना चाहता हूं, इस दुनिया में कोई भी काम छोटा या बड़ा होता नहीं है। कोई भी काम करने से किसी का इज्जत कम भी होता नहीं है। इज्जत कम उसी का होता है जो कुछ ना करते हुए घर पे बैठ जाता ना, तो उसका इज्जत कम हो जाता है। ऐसे लोगों को खुद के बारे में सोचना पड़ेगा कि दुनिया में लोग उनके बारे में क्या कहते हैं, इसके बारे में सोचने की तैयारी रखना पड़ेगा। अगर आपको लगता है डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस में आने से आपका इज्जत कम होगा, तो इस दुनिया में क्रांति करने वाले बहुत सारे लोग डायरेक्ट सेलिंग थ्रू क्रांति करते हुए उनका नाम बनाया है और आज उनके नाम उनके एब्सेंट में भी दुनिया लेके एग्जाम्पल बना के दुनिया के सामने प्रेजेंट कर रहे हैं। तो ये इंडस्ट्री इज्जत क्रिएट करने का और अपना मान सम्मान बढ़ाने का एक अपॉर्चुनिटी दे रही है। तो इस प्रकार से डायरेक्ट सेलिंग ही नहीं, आज मार्केट में बहुत सारे ऐसे काम है, तो वो काम करने के लिए कुछ लोगों को उनका रेपुटेशन उनका साथ नहीं देते। ऐसा लगता है ये काम करने से मेरा रेपुटेशन खराब होगा, मेरा इज्जत खराब होगा। तो ऐसे काम करके लोग करोड़ों कमा रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे काम हमें देखने को मिलेगा। देखिए आज क्रिकेट एक वर्ल्ड फेमस गेम है, लेकिन शुरुआती दौर में अगर आप ध्यान देंगे तो सचिन तेंदुलकर का जमाने में, तो उससे भी पहले अगर हम बात करेंगे तो वो गेम को इंडिया में कोई वैल्यू नहीं दिया करता था। वो गेम जब खेलने के लिए जब बच्चे जाते थे तो बच्चे लोगों को माँ बाप डांटा करते थे, क्या ऐसे टाइम पास करते हैं, तुम पढ़ाई करो, इस प्रकार की खेल में कुछ नहीं रखा है और इससे तुम्हारा टाइम बर्बाद हो रही है। इस प्रकार से वो बच्चे लोगों को वो जमाने में डांटा करते थे। लेकिन आज वो गेम उसमें जाने के लिए लोग तैयार हो रही है, बच्चे तैयार हो रही है, माँ बाप बच्चे लोगों को प्रमोट कर रही है, तुम क्रिकेट खेलो, क्रिकेट में बड़े आदमी बन सकते हैं, तुम्हारा मान सम्मान बढ़ेगा, तुम देश के लिए खेल सकते हैं। तो आज उस गेम में एक रेपुटेशन आ गया और वहां पे लोग जाने के लिए तैयार हो रही है। उस प्रकार से डायरेक्ट सेलिंग के ऊपर लोगों को अवेयरनेस कम है। आज ये बिजनेस इंडिया में धीरे धीरे बढ़ रहा है। ये इंडस्ट्री दुनिया भर में बहुत सारे इज्जतदार लोगों को क्रिएट कर चुका है। डायरेक्ट सेलिंग इंडिया में भी आज धीरे धीरे अपना कदम बढ़ा रही है और इंडिया के अंदर भी बहुत सारे लोग डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस के माध्यम से अपना रेपुटेशन को बना चुका है। आज उनका एग्जाम्पल से बहुत सारे लोग अपना करियर बनाने के लिए बिजनेस में आ रहे हैं। तो इसलिए डायरेक्ट सेलिंग बिजनेस करने से किसी का इज्जत कम नहीं होता है, उल्टा आपको आपका वैल्यू को प्रॉपर तरीके से बढ़ाने का और आपका मान सम्मान, आपका नाम बनाने का सबसे बेहतरीन और सबसे आसान तरीका अगर कुछ है तो वो है आज के तारीख में डायरेक्ट सेलिंग। कुछ ना करते हुए इज्जत को पकड़ के बैठने वाले लोगों से मैं एक ही चीज कहना चाहता हूं, आज पढ़े लिखे बहुत सारे लोग मार्केट में है तो उनको उनका education के अनुसार नौकरियां नहीं मिल रही है। तो इसलिए आज ऐसे कोई भी काम नहीं है, अपना काम करने से अपना इज्जत कम होता है, ऐसा आपका सिर्फ सोच है। क्योंकि इस दुनिया में पान बेचकर भी लोगों ने करोड़ों कमाया है और आज भी कमा रहे हैं। आज ऐसे बहुत सारे हम जैसे कि हमारे लिए जो छोटा काम है वो काम करते हुए आज बड़े बड़े ब्रांड तैयार किया है। वड़ा पाव भेजना हमारे लिए एक छोटा काम है, लेकिन आज वड़ा पाव में भी आज बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स क्रिएट कर दिया लोगों ने। चाय के दुकान में भी फ्रेंचाइजी आ गया है। इन सारे बदलाव को आपको समझना पड़ेगा। बदलाव को समझते हुए आप आपका लाइफ को कोई भी काम, कोई भी इंडस्ट्री में काम करके आप क्रिएट करने की तैयारी रखेंगे तो आपका इज्जत बढ़ सकते हैं, कम नहीं होता है। अगर education लेके आप कुछ ना करते हुए घर पे बैठेंगे तो वहां पे आपका इज्जत कमजोरी होने वाला है। लोग आपके बारे में बुराई करने की तैयारी भी रखेंगे और बुराई करते भी रहेंगे। लेकिन ये बात को आपको समझना पड़ेगा, इज्जत को हमें बनाना पड़ेगा और इज्जत को बनाने के लिए आपको काम करने की तैयारी रखना पड़ेगा। काम करते हुए आपको एक ही सोच से काम करना है, हर एक काम आप कर सकते हैं, लेकिन वो काम को करके साबित करके दिखाना पड़ेगा, तब जाके आपका इज्जत, आपका रेप्यूटेशन बनते हैं और आपका नाम बनते हैं। तो आपका सफलता के बाद में दुनिया में आपको लोग आपके एब्सेंट में भी आपका नाम लेके आपको इज्जत देते हुए आपका मान सम्मान करने के लिए तैयार हो सकते हैं। इसलिए इज्जत को पकड़ के बैठ के रोना बंद कीजिए, इस दुनिया का अपॉर्चुनिटी को अपना लीजिए। अगर आपको कोई भी मौका नहीं है तो आपके लिए सबसे आसान, सबसे बेहतरीन opportunity direct selling network marketing में आइए। आप इस दुनिया में आपका नाम और आपका इज्जत, आपका रेप्यूटेशन को इस इंडस्ट्री के माध्यम से बना सकते हैं और लोगों ने बनाया है। अगर आप चाहते हैं आपका नाम बने, आपका इज्जत बने, तो आपको भी आज काम करने की तैयारी रखना पड़ेगा। और काम छोटा बड़ा नहीं होता है, ये सोच को आपका दिमाग में रखते हुए आप काम करने की तैयारी रखेंगे। दुनिया में आप जो चाहेंगे वो सब कुछ आप हासिल कर सकते हैं और उसी के माध्यम से आपका नाम भी बनेगा, आपका रेप्यूटेशन भी आप बना सकते हैं। इज्जतदार लोगों के बारे में बनाया हुआ वीडियो अगर आपको पसंद आया, इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा इज्जत को पकड़ के बैठने वाले लोगों को इस वीडियो को शेयर कीजिए। आप पहली बार save Life चैनल पे आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you friends, thank you for watching this video, thank you very much.